नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनेर प्रभात कुमार सिंग निराला कांट्रक्शन यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों डेली के भाती आज एक और वीडियो लेकर मैं आप लोग के लिए हाजिर हो गया हूँ और आज के इस व बनाने का प्लानिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो को देखिए बहुत सारा आइडिया आप लेख सकते हैं कि कैसे आप कम जगा में तीन बेडरूम के अलसात हॉल कीचेन बातरूम और उसके साथ साथ एस्टियर भी बना सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यह आप देख रहे हैं यह इस घर का साइड वीव है और यह है इस घर का फ्रंट वीव तो देख लिजिए फ्रंट वीव बीस फीट का है और बीस से तीन फीट का यहां पर आपको रासा देखने को मिल रहा है इसके बाया साइड का बात क्या जा है तो यह रहा इस घर का किचेन कीचेन का साइज का बात किया जा है तो इसे साथ फीट बाई छे फीट का रखा गया है और गली के इधर का बात किया जा तो यहाँ पर रखा गया है सीडी रूम तो यह तो थो बात सामने का चली गली से अंदर चलते हैं और देखते हैं कि किस तरीका से इसे बने अजा रहा है तो यह रहा गली, यह रहा सीडी रूम यहां पर सीडी बना जागा यूसेप में मैं आप लोग को अपडेट करता रहूँगा जैसे ही गली से आगे बढ़ते हैं तो आपको मिल जाता है हॉल तेरा फीट बाइ दस फीट का दस फीट बाइ तेरा फीट का इतर में साथ फीट का आप लोगों ने कीचेन देखा था इसे आप देख लिजे अलाकि बिल्कुश तुरुवाति दोर में काम है एक विंडो भी आपको देखने को मिल रहा है तो देख लिजे इधर आपका सीडी था फिर ये था गली फिर इधर आपका था कीचेन वहां से गली से आगे बढ़ते हैं तो ये आपको मिला था हॉल ये देख सकते हैं ये हॉल है दस फीट पर तेरा फीट का फिर यहाँ पर एक मिलता आपको बेडरूम जिसका साइज दस फीट बाइ दस फीट का है देख सकते हैं और उसके जस्ट आगे आते हैं तो आपको मिल जाता है साथ फीट बाइ लगबग तेन फीट का कॉमन टोलेट बाथ रूम देख लिजी कुछ इस तरीका से बनेया जा रहा है और उसके साथ साथ इस कॉर्णर का बात क्या जाए तो दो रूम आपको देखने में मिल रहा है पूरा जान कार मैं आपको फिर से समझाऊँगा अगर आप कॉन्फ्यूज हो रहे है तो लेकिन वीडियो का पूरा देखेगा तब ही आप अच्छे से समझ पाईएगा तो यहां पर hall था उसके आगे जस्ट गया तो आपको मिल इस कॉर्णर पर भी 10 feet by 10 feet का रूम उस कॉर्णर पर भी 10 feet by 10 feet का रूम लिंटर लेवल तक कर्जो ताम है वो हो गया है आप देख सकते हैं है hall और अभी मैं यहां पर kitchen में खड़ा हूँ उस साइड का बात किया जाए तो उसको नंक पर मिलता है आपको बेडरूम फिर उसके बगल में अपने ट्वालेट और बातरूम देखा था फिर ये रूम है और फिर इसी के आपजिट साइड आपको स्टेटी जून देखने को मिला था बिदिर रूम है और इसके बगल में सेडी जून तो मात्मज़ें छे सोग प।21 में इस घर में आपको फिर पहला बेडरूम दूसरा बेडरूम यहाँ पर ट्वालेट बातरूम फिर तिसरा बेडरूम फिर वहाँ पर स्टीन और उसके सब्साय सथ हॉल भी आपको मिल जारा जिससे आप डाइनिंग एरिया के रूपने भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो अगर आप भी चाते हैं कम जगा में एक छोटा सा प्यारा से घर बनाना तो इस पैटन के साथ भी आप बना सकते हैं आप देख लेजे कुछ इस टाइब से इस घर को बने आजा र और जो टोटल कोलम का संख्या है वह बारा है और साइज के बाद केज़े तो दस इंची बाई दस इंची का है एक्चुली मैं अधर तब्यात खराया है दोस्तो और थंडा भी चल रहा है थंडा को मसले बोलने हैं कुछ प्रब्लम्स आ रही है लेकिन उमीद हैं आप लोग इस घर को बनाने में अप टक टोटल कितना रुपा का खर्चा आया है उसका भी वीडियो में आप लोकली बहुत जल अपलोड करने वाला हो तो दोस्तों चैनल के साथ बने रही है वीडियो अच्छा लगता है मेरा तो प्लीज चैनल को सब्सकाई करने के साथ साथ इस वीडियो में थब तक के लिए एंजिनियर प्रभाद और पूरी नियरला कंस्ट्रक्शन टीम को दीजे इसाज़त नमस्कार